हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? हमें उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई जो अच्छी तरीके से चल रही होगी। तो चलिए आज हम इस एरिया बीपीएससी बिहार प्राथमिक शिक्षक का जो है प्रैक्टिस सेट नंबर दो को डिस्कस करेंगे। आपको जो है प्रत्येक दिन तीन प्रैक्टिस सेट दिया जा रहा है। सुबह में छः बजे एक दिया जा रहा है और जो है शाम में दो प्रैक्टिस सेट दिया जा रहा है। एक तीन बजे आपको प्लेट ये जो एडिटेरिया दिया जाएगा तीन बजे और जो है आपको पाँच बजे जो है आपका ये प्लेटफॉर्म का सेट दिया जा रहा है। तो आप लोग ये सेट लगाना ना भूलिएगा। चलिए आज के हम सेशन को शुरू करते हैं। अगर आप इससे संबंधित पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel online study exam पर ज्वाइन जरूर करिए। हमारा पहला प्रश्न दिया गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से विशाल स्नानागार अवशेष मिले हैं? तो आपका इसका राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से जो है ये सिंधु घाटी सभ्यता के जो है जो विशाल स्नानागार अवशेष मिले हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। मोहनजोदड़ो कहाँ है? तो यह आपका पाकिस्तान में है। हड़प्पा भी कहाँ है? तो यह पाकिस्तान में है। लोथल कहाँ है? तो यह गुजरात में भोगवा नदी के किनारे है। कालीबंगा कहाँ है दोस्तों? तो यह आपका जो है राजस्थान में घग्गर नदी के किनारे है। तो ये फैक्ट्स याद रखिएगा। अगला प्रश्न दिया है कि इंडिका नामक ग्रंथ की रचना किसने किया था? तो इंडिका नामक पुस्तक की रचना किसने किया था? तो आपका इसका राइट आंसर होगा मेगास्थनीज ने। मेगास्थनीज ने जो है इंडिका नामक पुस्तक की रचना किया था। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौटिल्य जो था यह किसका प्रधानमंत्री था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत और दस राजाओं भारत और दस राजाओं के बीच दशहरा का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? तो भारत और दस राजाओं का युद्ध जो है किस नदी के तट पर हुआ था? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, परुष्णी नदी के किनारे हुआ था। यहाँ पे दस राजाओं का युद्ध परुष्णी नदी के किनारे हुआ था। सतुत्री जो है सतलज के नाम है। चिनाव बिपाशा जो है यह ब्यास का नाम है। परुष्णी जो है यह रावी नदी का नाम है। विस्तस्ता बिपाशा या ब्यास का हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में जो है गौतम बुद्ध का जन्म जो है यह नेपाल में हुआ था। कहाँ पे? तो नेपाल में। नेपाल के किस स्थान पे? तो लुम्बिनी नामक स्थान पे। अगर कुशीनगर के बारे में देखा जाए तो गौतम बुद्ध की मृत्यु जो है कुशीनगर में हुआ था। और जो है ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि विक्रम संवत का आरंभ माना जाता है। तो याद रखिएगा विक्रम और शक संवत में आप लोग गड़बड़ा जाते हैं। तो याद रखिएगा विक्रम लिखिएगा वी, चलिए इसको फिर से देख लेते हैं। विक्रम संवत और शक संवत अंठावन और जो है अठहत्तर में कंफ्यूजन होता है। तो शक लिखेंगे तो शक संवत शक संवत जो है यानी कि सत से आ रहा था, सत से सत्तर और सत से शक, ये याद रखिएगा। और बाकी जो बचेगा तो अंठावन हो जाएगा। तो विक्रम संवत यहाँ पे पूछा गया था तो विक्रम संतावन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए संतावन ईसा पूर्व को जो विक्रम संवत कहते हैं। अगर शक कहेगा तो अठहत्तर ईसा, अठहत्तर ईस्वी पूर्व को, अठहत्तर ईस्वी को कहेंगे। अगला प्रश्न दिया गया कि गुप्त शासकों की शासकीय राजकीय भाषा क्या थी? तो गुप्त शासकों की शासकीय राजकीय भाषा क्या थी? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संस्कृत थी। गुप्त काल को स्वर्ण काल कहा जाता है। स्वर्ण काल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें जो है बहुत सारे विद्वान इस समय रहा करते थे, इसीलिए इसे स्वर्ण काल कहा जाता था। एलोरा का प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? तो एलोरा के जो शिव मंदिर का निर्माण जो है यह आपका करवाया गया था किस शासक के द्वारा? तो यह कृष्ण प्रथम के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कृष्ण प्रथम के द्वारा एलोरा का प्रसिद्ध शिव मंदिर निर्माण करवाया गया था। यह जो है एलोरा कहाँ है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? तो महमूद गजनवी ने जो है यह भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। कितने बार? सत्रह बार आक्रमण किया था। यह दस सौ नौ से लेकर जो है एक हज़ार नौ से जो है सत्ताईस तक आक्रमण किया था। दस सौ पच्चीस में जो है सोमनाथ मंदिर को लूटा था। अगला प्रश्न आपका इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? तो सत्रह बार, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो यहाँ पे दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाए तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर इल्तुतमिश को। इल्तुतमिश को जो है दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। यह जो है बारह सौ दस से जो है बारह सौ बारह सौ दस से जो छत्तीस तक रहा था। अगला प्रश्न देखते हैं कि किस राजवंश ने जो है दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय तक शासन किया? तो सबसे कम समय शासन किस किस सुल्तान ने किया था? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर चार, खिलजी वंश ने। खिलजी वंश ने लगभग देखा जाए तो तीस वर्ष तक शासन किया था, तीस वर्ष तक शासन किया था। और सबसे अधिक कहा जाएगा तो तुगलक वंश शासन किया था, सबसे अधिक में तुगलक वंश। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि अकबर के समय संपूर्ण राज, अकबर के समय संपूर्ण साम्राज्य कितने सूबों में विभक्त था? तो अकबर के समय संपूर्ण साम्राज्य जो है ये पंद्रह सूबों में विभक्त था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पे बताना कि कौन सही सम्मिलित नहीं है। तो यहाँ पे दिया गया है कि पुर्तगाल के प्रथम कारखाना कहाँ था? तो कोचिन में। डेनिश का प्रथम कारखाना त्रैंकोबार, डच का प्रथम कारखाना मसूलीपट्टनम और फ्रांसीसी का प्रथम कारखाना कहाँ था? कालीकट। यह गलत है, यह था आपका सूरत में। तो ऑप्शन नंबर जो है चार इसका राइट आंसर होगा। फ्रांसीसी के प्रथम कारखाना सूरत में था।
भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो John Mindell Hall. John Mindell Hall जो था यह भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज था। किन उत्तरकालीन मुगल शासक को लंपट मूर्ख कहा जाता है? तो किन उत्तरकालीन मुगल शासक को लंपट मूर्ख कहा जाता है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा जहादर शाह को। जहादर शाह को जो है लंपट मूर्ख कहा जाता है। मुअज्जम को जो है साहेब बेखबर कहा जाता है। मुअज्जम को साहेब बेखबर, फर्रुखसियर को जो है क्या कहा जाता है? घृणित कायर, और मोहम्मद शाह को जो है रंगीला बादशाह कहा जाता है। ये फैक्ट्स याद रखिएगा। बंगाल का अंतिम नवाब कौन था? तो बंगाल का जो अंतिम नवाब कौन था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Mubarak Uddaula. Mubarak Uddaula जो था यह बंगाल का अंतिम नवाब था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। First war of India independence नामक पुस्तक किसकी रचना है? तो first war of Indian independence नामक पुस्तक किसकी रचना है? तो यह आपका राइट आंसर होगा बी डी सावरकर की। बी डी सावरकर की पुस्तक का नाम क्या है? तो first war of Indian independence पुस्तक। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वेद समाज की स्थापना किसने किया था? तो वेद समाज की स्थापना किसने किया था? तो श्री धरलू नायडू ने। श्री धरलू नायडू ने जो है यह वेद समाज की स्थापना किया था। यह अठारह में किए थे, अठारह में। ये फैक्ट्स याद रखिएगा। पाइक विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो पाइक विद्रोह जो है आपका हुआ था किसके नेतृत्व में? तो बख्शी जगबंधु के में। बख्शी जगबंधु के नेतृत्व में जो है पाइक विद्रोह हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो यहाँ बताना कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ दिया गया है कि बंगाल गजट जेम्स हिकी की पत्रिका थी, सही है। सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर की पत्रिका है। बंगदूत राजा राम मोहन राय की पत्रिका है। तो उपरोक्त में से कोई नहीं, यहाँ पे जो है सभी सही है। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत में तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास तथा बम्बई की स्थापना किस घोषणा पत्र के तहत हुआ था? तो इसकी घोषणा जो है अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच घोषणा के पत्र से हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच घोषणा के अनुसार भारत में तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास तथा बम्बई की स्थापना घोषणा पत्र के अनुसार हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में न्यायिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में न्यायिक सेवा का जनक जो है वारेन हेस्टिंग्स को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वारेन हेस्टिंग्स को जो है न्यायिक सेवा का जनक कहा जाता है। सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है, ये याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे बाद में घटित हुआ था? तो सबसे बाद में कौन सी घटना घटित हुआ था? तो यहाँ पे दिया गया सिंध को अंग्रेजी साम्राज्य में कब मिलाया गया था? तो अठारह सौ तैंतालीस में। और जो है प्रथम आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था? तो अठारह सौ पैंतालीस में। तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध कब हुआ था? तो अठारह सौ पचासी से छियासी में हुआ था। और पूर्णवा पुनर्विवाह जो है कब हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन में हुआ था। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
सबसे निम्नलिखित में से कौन सबसे बाद में घटित था? सबसे बाद में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, तृतीय आंग्ल मैसूर जो है अठारह सौ पचासी से छियासी में हुआ था। पूना सार्वजनिक सभा का संस्थापक कौन है? तो पूना सार्वजनिक सभा का संस्थापक कौन है? तो हो जाएंगे M G Ranade, G B Joshi, H H S H Chiplunkar, H S Chiplunkar, ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा, उपरोक्त सभी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो चलिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में कुछ फैक्ट को जानते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? तो 28 दिसंबर जो है अठारह सौ पचासी को किया गया था। 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को किया गया था। यह लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में, किसके शासनकाल में? तो डफरिन के शासनकाल में किया गया था। और जो है इसके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज कौन थे? तो प्रथम अंग्रेज जॉर्ज इलो थे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस तिथि को बंगाल विभाजन की घोषणा किया गया था? तो बंगाल विभाजन की घोषणा किया गया था तो 20 जुलाई 1905 को, 20 जुलाई 1905 को जो है घोषणा किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लंदन में कर्जन वायली की हत्या किसने किया था? तो लंदन में कर्जन वायली की हत्या जो है ये मदन लाल ढींगरा के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। लंदन में कर्जन वायली की हत्या जो है मदन लाल ढींगरा के द्वारा किया गया था। उधम सिंह ने किसकी हत्या किया था? तो जनरल डायर को हत्या जो लंदन में जाकर किए थे उधम सिंह ने। अगला प्रश्न दिया गया है कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव जो है यह सी आर दास के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गांधी जी ने डांडी गांधी जी ने डांडी मार्च की तुलना नेपोलियन के पेरिस मार्च एवं मुसोलिनी के रोम मार्च से किसने किया था? तो यह तुलना करने वाले व्यक्ति थे सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस ने जो है गांधी जी के डांडी मार्च की तुलना जो है नेपोलियन के पेरिस मार्च एवं मुसोलिनी के रोम मार्च से किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या कितना था? तो उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या कितना था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो समाचार पत्रों के मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो यह आपका हो जाएगा चार्ल्स मेटकाफ को। चार्ल्स मेटकाफ को जो है प्रेस के मुक्तिदाता कहा जाता है या समाचार पत्रों के मुक्तिदाता। तो ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लिंक को जो है ग्रुप में जरूर शेयर करें और नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान निम्न में से किसने भूमिगत रेडियो का संचालन किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो है भूमिगत रेडियो का संचालन जो है उषा मेहता, राम मनोहर लोहिया और अरुणा आसफ अली ने किया था। तो प्रयुक्त इनमें से सभी हो जाएगा।
गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो जब किस वर्ष हुआ था तो आपका इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ इकतीस में। उन्नीस सौ इकतीस में जो है गांधी इरविन समझौता हुआ था और उन्नीस सौ बत्तीस में जो है पूना पैक्ट हुआ था, ये याद रखिएगा। निम्न में से किस ग्रह के दिन का मान एवं अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान होगा? तो निम्न में से किस ग्रह के दिन का मान एवं अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान होगा? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा मंगल ग्रह का। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। शुक्र ग्रह को जो है इवनिंग स्टार या मॉर्निंग स्टार कहते हैं और शुक्र ग्रह जो है ये सबसे गर्म ग्रह है, क्योंकि शुक्र ग्रह पर जो है सी ओ टू की मात्रा सबसे अधिक होती है, इसीलिए जो है गर्म ग्रह है। बृहस्पति ग्रह के बारे में देखा जाए तो बृहस्पति ग्रह जो है सबसे बड़ा ग्रह है और शनि ग्रह जो है एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसमें वलय वलय युक्त ग्रह है। अगला प्रश्न दिया गया है कि उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाले वनस्पति को क्या कहते हैं? तो उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाले वनस्पति को क्या कहा जाता है? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर होगा जेरोफाइट। जेरोफाइट जो है यह उष्णकटिबंधीय मरुस्थली में उगने वाले पौधे का नाम है, ये याद रखिएगा। जबकि ट्रोपोफाइट जो है यह उष्णकटिबंधीय वनस्पति क्षेत्र में उगने वाले पौधा है, उष्ण उष्णकटिबंधीय जो है क्षेत्रों में। जबकि जो हैलोफाइट जो है यह आपका नमकीन क्षेत्रों में उगने वाला पौधा है। जबकि थीलोफाइट जो है यह आपका चट्टानों पर उगने वाला पौधा है, तो याद रखिएगा ये फैक्ट्स है। वर्मी कल्चर में किससे संबंधित है? तो वर्मी कल्चर में जो है किसका संचालन है? तो केचुआ पालन। केचुआ पालन को वर्मी कल्चर कहा जाता है। रेशम कीट पालन में जो है रेशम का पालन किया जाता है, ये याद रखिएगा। टिहरी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो टिहरी बांध परियोजना जो है निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी, भागीरथी और भिलांगना नदी के जो है भागीरथी और भिलांगना नदी के बांध पर टिहरी बांध स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। टिहरी बांध की ऊंचाई देखा जाए तो लगभग दो सौ इकसठ मीटर है। भारत का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो भारत का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा होगा? तो यह आपका राइट आंसर होगा सिक्किम। सिक्किम जो है भारत का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। और सबसे अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है? तो यह बिहार है, सबसे अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पे बताना है कि कौन सा सही सम्मिलित नहीं है। तो वन अनुसंधान संस्थान यह देहरादून बिल्कुल सही है। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान यह जोधपुर बिल्कुल सही है। हिमालय वन अनुसंधान संस्थान यह शिमला बिल्कुल सही है। तो उपयुक्त में से सभी सही हो जाएगा। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया गया था? तो घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया गया था? तो यह आपका 2005 में पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र को किस राज्य में स्थापित किया गया? तो विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र को जो है यह आपका स्थापित किया गुजरात में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि B C C BBC Indian sport women of the year 2022 पुरस्कार किसने जीता? तो यह पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? तो मीराबाई चानू ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन जो है यह राष्ट्रपति के द्वारा भोपाल में किया गया। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारत के किस राज्य का या केंद्र शासित प्रदेश में लिथियम के भंडार मिलते हैं? तो हाल ही में भारत के किस राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश में लिथियम के भंडार मिले हैं? तो आपका इसका राइट आंसर होगा option number B Jammu Kashmir में। बजट 2023-24 में केंद्र सरकार ने कितने रुपये के खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है? तो बजट 2023-24 में केंद्र सरकार ने जो है ये कितने रुपये खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पैंतालीस पॉइंट जीरो थ्री लाख करोड़ रुपया। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि हाल ही में हुए राज्यपाल की नियुक्ति के संबंध में कौन सा सही सम्मिलित है? तो आपको यहाँ पे बताना कि कौन सा सही सम्मिलित है। तो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल जो है शिव प्रताप शुक्ल हैं। ये हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल हैं, जबकि फागू चौहान जो है यह मेघालय के हैं, ये मेघालय के हैं, जबकि राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो है यह बिहार के हैं। और जो है सी पी राधाकृष्णन जो थे यह कहाँ के? तो ये झारखंड के हैं। तो ये याद रखिएगा, ये फैक्ट्स याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, the blue book a writers journal पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो the blue book a writers journal पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, अमित राव कुमार के द्वारा जो है option number A Amit Rao Kumar के द्वारा the blue book a writers journal पुस्तक लिखा गया है। फरवरी 2023 में बारहवां बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो फरवरी 2023 में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन जो है यह आपका कहाँ किया गया? तो फिजी में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी देश के राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सीसी भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि रहे थे। तो यह जो है अब्देल फताह अल सीसी जो है यह मिस्र के जो है राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में आए थे। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 के आधार पर नवाचार के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 के आधार पर नवाचार के माध्यम मामले में भारत कौन स्थान पर जो है तो यह आपका राइट आंसर होगा चालीसवां स्थान पर है।
दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन किस कंपनी ने विकसित किया था? तो दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन जो है यह किस कंपनी ने विकसित किया? तो भारत बायोटेक ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत बायोटेक के द्वारा जो है दुनिया का पहला नेजल कोविड वैक्सीन जो है कंपनी ने विकसित किया, भारत बायोटेक ने। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? तो कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में जो है कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? तो यह आपका राइट आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण। ऑप्शन नंबर जो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्रोटीन संश्लेषण संपादित नहीं होगा। रोग, ऐसे रोग जो बहुत समय तक बने रहते हैं उसे रोग को क्या कहते हैं? तो ऐसे रोग जो बहुत समय तक बने रहते हैं उस रोग को क्या कहते हैं? तो चिरकालिक रोग। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन प्रकाश संश्लेषी अंग है? तो प्रकाश संश्लेषी अंग कौन सा हो जाएगा? तो हरित लवक। हरित लवक को जो है प्रकाश संश्लेषी अंग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से निम्न में से सामान्यतः किसका उपयोग पादप कोशिकाओं द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए किया जाता है? तो निम्न में से सामान्यतः किसका उपयोग पादप कोशिकाओं द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए किया जाता है? तो यह आपका कार्बोहाइड्रेट का किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधों के किस दिशा में होता है? यह तो पौधों को जो है ऊपर से नीचे की दोनों की ओर होता है। फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधे में जो है ऊपर और नीचे दोनों में होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पादप अवशिष्ट संचित रहते हैं, तो पादप अवशिष्ट कहाँ संचित रहते हैं? तो यह आपका राइट आंसर होगा कोशिका रिक्तिकाओं में, पत्तियों में और छाल में। तो उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। बीज रहित पौधे के उत्पादन में सहायक होते हैं, तो बीज रहित पौधे के उत्पादन में सहायक कौन होते हैं? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सिन और जिब्रेलिन दोनों होते हैं। ऑक्सिन और जिब्रेलिन दोनों जो है बीज रहित पौधे में उत्पादन में सहायक होते हैं। निम्नलिखित में से किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है? तो वास्तविक प्रतिबिंब किससे मिल सकता है? तो केवल अवतल दर्पण से वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सामान्य नेत्र अधिकतम कितनी दूरी तक किसी वस्तु को साफ देख सकता है? तो सामान्य नेत्र जो है अधिकतम किसी वस्तु को जो है अनंत तक देख सकता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। अगर न्यूनतम दूरी रहता तो 25 सेंटीमीटर हो जाता, ये याद रखिएगा, फैक्ट्स है। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को जो है जनित्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। विस्थापन की दर को क्या कहा जाता है? तो विस्थापन की दर को वेग कहते हैं। विस्थापन की दर को वेग कहा जाता है और वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, ये याद रखिएगा।
दो कणों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल होता है और उनके बीच की दूरी क्या होता है? तो दो कणों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल होता है और उनके बीच की दूरी क्या होता है? तो यह आपका हो जाएगा व्युत वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि एफ समानुपाती वन बटे आर स्क्वायर होता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में से लवण का उदाहरण कौन है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा लवण का उदाहरण कौन है? तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर होगा, एन ए सी एल यह लवण का उदाहरण है। एम जी प्लस टू में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? तो एम जी प्लस टू में जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? तो दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। द्विबंध वाले रासायनिक बंधन से बंधे परमाणुओं के मध्य कितने इलेक्ट्रॉन का साझा होता है? तो द्विबंध वाले रासायनिक बंधों से बंधे परमाणुओं के मध्य कितने इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है? तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा चार इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है। द्रवित भूत पेट्रोलियम गैस का अवयव है। तो द्रवित भूत पेट्रोलियम गैस का अवयव कौन सा हो जाएगा? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि प्रोपेन, ब्यूटेन और एथेन सभी हो जाएंगे। एक सहसंयोजी यौगिक का नाम बताइए जिसका उपयोग हम दैनिक जीवन में करते हैं। तो एक सहसंयोजक यौगिक का नाम बताइए जिसका उपयोग हम लोग दैनिक जीवन में करते हैं। तो सभी लोग जानते हैं कि हम लोग किसका उपयोग करते हैं, तो एच टू ओ यानी जल का। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एल्डिहाइड श्रेणी में एल्डिहाइड श्रेणी के यौगिकों में निम्नांकित में से कौन सा क्रिया सम, क्रियाशील समूह विद्यमान होते हैं? तो क्रियाशील समूह जो है यह सी एच ओ में विद्यमान होते हैं। ओ एच जो है यह अल्कोहल है, जबकि सी डब्ल्यू एच जो है यह एसिड है, और ये जो है अल्कोहल हो जाएगा। ये फैक्ट्स याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि हमारे संविधान के नीति निर्देशक सिद्धांत लिया गया कहाँ से? तो हमारे संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये आयरलैंड के सिद्धांत से लिया गया, लेकिन यहाँ पूछा गया है कि हमारे संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांत है क्या? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा अदालतों द्वारा अपरिवर्तनीय है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली तथा पुदुचेरी के निर्वाचित सदस्यों भी शामिल किए जाते हैं? तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सत्तरवां संविधान संशोधन के तहत। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सरकार की मंत्रिमंडल प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो सरकार के मंत्रिमंडल प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सामूहिक उत्तरदायित्व। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर करें और नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। बस आपसे इतना रिक्वेस्ट है। केंद्रीय सर, केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन होता है? तो केंद्रीय सरकार का जो उत्तम सिविल अधिकारी कौन होता है? तो आपका इसका राइट आंसर मंत्रिमंडल सचिव। मंत्रिमंडल सचिव जो होता है यह केंद्रीय सिविल सरकार, यह जो केंद्रीय सरकार का उत्तम सिविल अधिकारी केंद्रीय मंडल केंद्रीय मंडल सचिव होता है।
मंत्रिमंडल सचिव, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न हमारा दिया गया है कि कौन सा स्थानीय सरकार का मामला नहीं है? तो कौन सा स्थानीय सरकार का मामला नहीं है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा कानून और व्यवस्था। कानून और व्यवस्था जो है यह स्थानीय सरकार का मामला नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है कि विधायकों तथा सांसदों द्वारा लिए जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञा का प्रारूप किस अनुसूची में वर्णित है? तो विधायकों तथा सांसदों द्वारा लिए जाने वाली शपथ प्रक्रिया का प्रारूप किस अनुसूची में दिया गया है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा अनुसूची तीन में दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय स्मारकों, स्थानों तथा वस्तुओं का संरक्षण किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो राष्ट्रीय स्मारकों, स्थानों तथा वस्तुओं का संरक्षण जो है यह आपका अनुच्छेद उनचास में दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो यह आपका किया गया अनुच्छेद 335 में। अनुच्छेद 335 में जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 335 में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। आर्थिक आयोजन एक अनिवार्य अभिलक्षण है। तो आर्थिक आयोजन एक अनिवार्य अभिलक्षण किसका था? तो यह हो जाएगा समाजवादी अर्थव्यवस्था का। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारतीय निम्नलिखित में से भारतीय अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत कौन आता है? तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत वस्तुओं का परिवहन, वस्तुओं का परिवहन जो है यह तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार वर्तमान राज्य में शहरीकरण का स्तर कितना है? तो आपका इसका राइट आंसर का सोलह पॉइंट टू परसेंट। सोलह पॉइंट टू परसेंट जो है ये बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार वर्तमान राज्य में शहरीकरण का स्तर है। केंद्रीय बजट 2023-24 में निर्धारित विकास की सात प्राथमिकता जिसमें सप्तऋषि नाम दिया गया है में शामिल है। तो इसमें कौन-कौन शामिल है? तो सक्षमता को सामने लाना, हरित विकास, वित्तीय क्षेत्र, इनमें सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? तो भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत जो है यह खड़गपुर की पहाड़ी पुराना है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित प्रायद्वीप निम्नलिखित भारतीय प्रायद्वीपों में कौन सा द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य है? तो भारत और श्रीलंका के बीच जो है रामेश्वरम हो जाएगा। रामेश्वरम जो है यह भारत और श्रीलंका के मध्य यह द्वीप स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी गंगा नदी है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। इसकी जो है लंबाई 25 से 25 किलोमीटर लगभग है। ये जो गंगा नदी जो है यह उत्तराखंड से शुरू होकर के जो है यह पश्चिम बंगाल में बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। रेगुर विकास, रेगुर जो है किसका नाम है? तो रेगुर जो है यह काली मिट्टी का नाम है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। काली मिट्टी जो है यह जो है स्वतः जोताई वाली मिट्टी इसे भी कहा जाता है। और काली मिट्टी में कपास के लिए अत्यधिक उपजा अत्यधिक उप, काली मिट्टी जो है कपास के लिए अत्यधिक उपयोगी है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। देखा जाए तो भारत में सबसे अधिक विस्तार जो है जलोढ़ मिट्टी का है, ये फैक्ट्स याद रखिएगा। लगभग देखा जाए तो 22 परसेंट जो है भारत में ये जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, 22 परसेंट क्षेत्रफल पर, भाग पर। अगला प्रश्न है कि एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है। तो एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह क्या कहलाता है? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा नक्षत्र कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस हम लोग प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को मनाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 22 अप्रैल को जो है विश्व पृथ्वी दिवस मनाते हैं और 22 मार्च को जो है बिहार दिवस मनाते हैं, याद रखिएगा। यदि दो स्थानों की स्थिति में 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तब दोनों स्थानों के बीच समय का अंतर क्या होगा? तो हम लोग जानते हैं कि 15 डिग्री देशांतर बराबर एक घंटा होता है, 15 देशांतर बराबर एक आवर होता है, तो 90 डिग्री में आपका 6 घंटा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित समुद्री धाराओं में से कौन हिंद महासागर की धारा नहीं है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा अग्लुहास धारा है, मोजाम्बिक धारा है, जबकि दक्षिण हिंद महासागर धारा भी है, जबकि बेंगुएला धारा नहीं है। बेंगुएला धारा जो है यह आपका दक्षिण अटलांटिक का ठंडी जल धारा है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा झील उत्तर अमेरिका के ग्रेट लेक्स का हिस्सा नहीं है? तो ग्रेट लेक्स का हिस्सा जो है बियर झील नहीं है। बियर झील जो है यह उत्तरी अमेरिका के ग्रेट लेक्स का हिस्सा नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि सुपीरियर, मिशिगन और ह्यूरॉन झील जो है यह उत्तरी अमेरिका के ग्रेट लेक्स का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न हमारा दिया गया है कि जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है? तो जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है पारिस्थितिकी तंत्र का निर्वहन करना। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिकी तंत्र का निर्वहन करना जो है ये जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है। तो पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि किसका होता है? तो यह हो जाएगा सी ओ टू के कारण। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी ओ टू की वृद्धि के कारण जो है पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभावित होते हैं। कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किसने शुरू किया था? तो कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण जो है यह क्योटो प्रोटोकॉल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, क्योटो प्रोटोकॉल। अगला प्रश्न है कि ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाते हैं? तो ओजोन परत संरक्षण दिवस जो है यह आपका जो है यानी कि 16 सितंबर को मनाते हैं। 16 सितंबर को ओजोन संरक्षण दिवस मनाते हैं। 5 जून को जो है क्या मनाते हैं? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं, ये याद रखिएगा।
हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि राजीव गांधी वन जीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है किसको? तो राजीव गांधी वन संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा शैक्षिक तथा शोध संस्थाओं को, वन एवं वन जीव अधिकारियों को, वन जीव संरक्षकों को। उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान स्थित है, तो भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह आपका नई दिल्ली में हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान नई दिल्ली में स्थित है। निम्न में से किस निम्न में से किसकी my picture of free India नामक पुस्तक की रचना पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है? तो आपका इसका right answer Mahatma Gandhi. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार विधानसभा में सीटों की संख्या कितना है? तो बिहार विधानसभा में सीटों की संख्या कितना है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा दो सौ तैंतालीस। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है? तो पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से कौन संबंधित है? तो वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति, उपयुक्त सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जो है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? तो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र धान का खेत हो जाएगा, जबकि वन, झील, घास के मैदान ये सभी जो है नेचुरली है, जबकि धान के खेत कृत्रिम है। पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है या किस आंदोलन का नारा है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चिपको आंदोलन का। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यह वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो। अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।